Hello everyone, welcome to Nayra Study hub. आज हम लोग deled 3rd semester के उर्दू के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनकी सीरीज़ लेकर आए हैं, जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो देखिए, अगर आप फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, यानी जो first number question important question है वो हम देख लेते हैं। तो क्या है मंसूबा सबक। तो मंसूबा सबक देख लेते हैं। सबसे पहले स्कूल का नाम, स्कूल के नाम में क्या देखिए, दर्जा हो गया, तारीख हो गई, घंटा हो गया, वक्फा हो गया और मजमून यानी मजमून उर्दू और सबक यानी सबक में आप कोई भी सबक लिख सकते हैं। इसमें हमने गांधी जी लिखा है, ठीक है। आप लोग इतना लिखने के बाद अमूमी मकासिद, अमूमी मकासिद में आप लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए फर्स्ट नंबर पर है तलबा में उर्दू पढ़ने की दिलचस्पी पैदा करना। सेकंड नंबर पर है अल्फाज के सही तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी करना और तलबा की ज़ख़ीरा अल्फाज में इजाफ़ा करना, इजाफ़ा करना यानी बढ़ोतरी करना और तलबा यानी तलबा में रवानी के साथ पढ़ने की सलाहियत पैदा करना। देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी लेंदी है और हमने देखिए 2019 के पेपर में इसको करवाया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके इसे डिटेल में भी पढ़ सकते हैं। लेकिन देखिए वही बात हो गई क्योंकि टाइम बहुत कम होता है और आप लोगों को वर्क ज़्यादा करना होता है। अगर आप लेसन प्लान पूरा बनाने बैठ गए तो आपको कम से कम 10 से 12 मिनट लग सकते हैं, और क्योंकि आपके पास इतना टाइम तो होता नहीं है, तो जो इम्पोर्टेंट था मैंने आपको करा दिया। उसके बाद आप पूरा पढ़ना चाहे, वैसे तो जितना करेंगे आप उतना ही अच्छा है। अगर आप पूरा बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। तो इसके लिए आप लोग प्लेलिस्ट में जाके हमारा वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने लेसन प्लान कंप्लीट कराया है, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या है, खुतूत की दो किस्में कौन-कौन सी हैं। तो देख लेते हैं खुतूत की दो किस्में, निजी और कारोबारी, ठीक है ना। कोई चीज़ अगर जैसे कि आप लोगों की समझ में नहीं आता तो उसके लिए हमने उसकी हिंदी लिख दी जिसमें आप लोगों को आसानी रहे। उसके बाद देख लेते हैं फ़नी महारत कौन-कौन सी हैं, नाम लिखें। क्योंकि देखिए बहुत लोगों के कमेंट आते हैं कि उनको उर्दू समझ में नहीं आती है, तो अब तो इतना टाइम नहीं है कि हम आप लोगों को स्टार्टिंग से यानी कि उर्दू पहले पढ़ना सिखाएं और उसके बाद में हम आप लोगों को क्वेश्चन कराएं। अब नेक्स्ट टाइम जब भी जो फर्स्ट सेमेस्टर वालों को पढ़ाएंगे तो उन लोगों को पहले हम उर्दू सिखाएंगे और उसके बाद क्वेश्चन आंसर करना सिखाएंगे, ठीक है ना।
देखिए क्वेश्चन है, किसी भी ज़बान की तालीम का मकसद बच्चे में चार तरह की सलाहियत पैदा करना है, ठीक है ना। इसमें देखिए ये जो क्वेश्चन था वो पहले पढ़ लेते हैं। फ़नी महारत कौन कौन सी हैं, नाम लिखें तो हम लोग देख लेते हैं फ़नी महारत। तो किसी भी ज़बान की तालीम का मकसद बच्चे में चार तरह की सलाहियत पैदा करना है, यानी फ़नी महारत की चार किस्में होती हैं। अब देख लेते हैं कौन कौन सी किस्म हो जाती है। तो सुनना सीखना, बोलना सीख सीखना, पढ़ना सीखना और लिखना सीखना आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आप लोग इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लें और अगर आप ऐसे नहीं याद कर सकते तो देखिए सुबोपाली से आप लोग याद कर लें। सुबोपाली, देखिए सुबोपाली, तो इसमें देखिए सा सा में छोटो की मात्रा मतलब सुनना और बा में ओ की मात्रा मतलब बोलना और पढ़ना सीखना मतलब पा में आ की मात्रा पढ़ना और लिखना सीखना मतलब ला में छोटी की मात्रा, यानी सुबोपाली से आप लोग याद रख सकते हैं। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कलमा नश्र की किस सन्निफ का जज है? तो देखिए कलमा नश्र की ड्रामा निगारी सन्निफ का जज है, आप लोग याद रखिएगा किसका है तो ड्रामा निगारी। और देख लेते हैं नेक्स्ट, जग में आकर इधर उधर देखा तो ही आया नजर, जिधर देखा किसका शेर है? तो देखिए किसका शेर है तो ये मीर का शेर है, ठीक है ना। उसके बाद देख लेते हैं, देखिए ये किसका शेर है तो पूरा लिख लेते हैं, मीर दर्द का, ठीक है ना, आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निज़ाम तालीम में उर्दू ज़बान की क्या अहमियत है तो देख लेते हैं। या देखिए इस तरीके का सवाल आ जाता है, अगर उर्दू ज़बान की अहमियत पर नोट लिखें, क्वेश्चन आपका ये आ जाए निज़ाम तालीम में उर्दू ज़बान की क्या अहमियत है या उर्दू ज़बान की अहमियत पर नोट लिखें, तो इसका जवाब आपको एक ही देना है। देखिए उर्दू ज़बान की इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहमियत है। इंसान समाजी हैवान है जो तन्हा नहीं रह सकता, वो हमेशा ख़ानदान, समाज, रिश्तेदारों, दोस्त अहबाब से ताल्लुक़ कायम रखता है।
इन सारे ताल्लुकात की बुनियाद ज़बान है। देखिए, आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि हम चाहें तो ज़बान से दुश्मन को भी दोस्त बना सकते हैं और चाहें तो दोस्त को भी दुश्मन बना देते हैं, क्योंकि हमारी जैसी ज़बान होगी उसी के अकॉर्डिंग हमारे अपने पराए हो जाते हैं और पराए अपने हो जाते हैं। आप लोग इसको अपने लफ्ज़ों में भी लिख सकते हैं। इनके अलावा मुख्तलिफ़ मज़ाहिब, मुमलिक, फ़िरक़ों, बहमी ताल्लुकात की बुनियाद भी ज़बान है। ज़बान की दर्जे लोग एक दूसरे के ख़यालात से वाकिफ़ होते हैं और इनके ताल्लुकात बने और मज़बूत होते हैं। यानी देखिए, ज़बान से ही जब हम किसी से बोलेंगे, बात करेंगे, जैसे कहते नहीं बोलने से सब कुछ होता है, तो जब हम बोलेंगे, अपनी प्रॉब्लम किसी के सामने रखेंगे, उसकी प्रॉब्लम को सुनेंगे, तो जब हमारी प्रॉब्लम सुनेगा तो क्या होगा, हमको अच्छा लगेगा कि हमारी कोई प्रॉब्लम सुन रहा है। तो वो हम किस तरीके से अपनी प्रॉब्लम दूसरों से शेयर कर सकते हैं, तो ज़बान से। और जब ज़बान से कोई अपनी प्रॉब्लम हमें बताएगा और हम उसकी प्रॉब्लम को सुनेंगे तो उसको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो क्या होता है कि ज़बान ही इंसान को क्या करता है, जो रिश्ते होते हैं उनको मजबूत करती है। तो आप लोग इस तरीके से बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। आशा करती हूँ आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देख लेते हैं, देखिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम इसमें मारफा। तो इसमें मारफा यानी प्रो, यानी प्रॉपर नाउन, ठीक है ना। तो इस्म मारफा का एक दूसरा नाम इस्म ख़ास है, याद रखिएगा। अगर इस्म मारफा आ जाती है तब भी आप यही लिखेंगे और इस्म ख़ास आ जाती है तब भी, क्योंकि इस्म मारफा का दूसरा नाम ही इस्म ख़ास है। और इस तरीके का भी क्वेश्चन आ सकता है कि इस्म मारफा का दूसरा नाम क्या है, तो इस्म मारफा का दूसरा नाम इस्म ख़ास है, यानी ऐसा इस्म जिससे किसी ख़ास मुकाम, शय या किसी ख़ास शय का नाम समझा जाए, यानी किसी ख़ास चीज़ का नाम समझा जाए उसे क्या कहते हैं, वो नाम से ही पता चला इस्म ख़ास या इस्म मारफा, ठीक है। मसलन यानी जैसे आ, क्या होता है, असम, असम हो गया, लखनऊ हो गया, बनारस हो गया, लाल किला हो गया वगैरह, ठीक है ना। आप कुछ भी लिख सकते हैं, आप ज़रूरी नहीं यही लिखें, आप अपने दूसरे भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं जैसा आपको सही लगे। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है आज का, इस्म नकरा। तो इस्म नकरा यानी कॉमन नाउन, इस्म नकरा को इस्म आम भी कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा कि इस्म नकरा को इस्म आम कहते हैं और देखिए इस्म मारफा को इस्म ख़ास कहते हैं। ये चीज़ आप लोग अच्छे से याद रखिएगा।
तो क्या चलते हैं, देखते हैं। इस्म नकरा को इस्म आम भी कहते हैं, यानी ऐसा इस्म जिससे किसी ख़ास मुकाम शय, किसी ख़ास शय का इल्म ना हो। उसमें क्या है, उसमें ख़ास शय का इल्म हो और इसमें ना हो, यानी इस्म मारफा में ख़ास शय का नाम हो, मुकाम हो और इस्म नकरा में ना हो, बस इतना ही फ़र्क है। वो आम हो जाएगा। मसलन लड़की, बिल्ली, गधा, मकान, किताब वगैरह। अब देखते हैं, सवाल है समई व बसरी अशिया से आप क्या समझते हैं? तो देख लेते हैं समई, समई मीन्स क्या होता है। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पे लिख भी दिया है कि आप लोग इसको अगर जैसे कि नहीं अभी समझ आ रहा है, कोई चीज़, कोई प्रॉब्लम है, जैसे पढ़ने में उर्दू नहीं आ रही है, तो आप लोग इसकी हिंदी भी हमने लिख दिया है, तो आप लोग देख लें, ठीक है ना। तो समई, समई देखिए साफ और समई और साफ और सुनना, तो आप लोग ऐसे याद रखेंगे। तो समई मतलब जिससे सिर्फ सुना जा सके, और बसरी मतलब यानी बसरी, अब बा से बसरी हो गया, ठीक है, और बा से बोलना हो गया। आप लोग इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। तो जिससे सिर्फ सुना जा सके उसको क्या कहते हैं, उसको समई कहते हैं, और जिसे देखा जा सके उसे बसरी कहते हैं। और समई और बसरी को मिला दो तो देखिए जिससे सुना भी जा सके और यानी देखा भी जा सके। जैसे टेलीविज़न है, इसमें क्या होता है, सुन भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। रेडियो में क्या होता है, तो रेडियो में देखिए सुन सकते हैं मगर देख नहीं सकते हैं। अब ग्लोब चार्ट है, देख सकते हैं लेकिन इसको सुन नहीं सकते। ये आपके एग्जाम्पल हो जाते हैं। तो जवाब है देखिए समई अशिया के मानी, तो ऐसे वसाइल जिनको सुनकर तलबा कुछ सीख सकता है इन्हें समई अशिया कहते हैं। यानी समई का ताल्लुक है सुनने से। देखिए वही चीज़ अभी हमने आपको बताई कि समई का ताल्लुक क्या होता है, सिर्फ सुनने से होता है। जैसे रेडियो वगैरह, अब रेडियो को देख लीजिए आप, रेडियो में सिर्फ आप देख नहीं सकते, आप उसकी आवाज़ सुन सकते हैं। और बसरी अशिया ऐसे वसाइल जिनको देखकर तलबा कुछ सीख सके। अब देखिए देख कर सीख सके तो वो क्या होता है, तो वो बसरी अशिया होता है। जैसे चार्ट हो गया, मॉडल हो गया वगैरह वगैरह, मतलब आप लोग अच्छे से जानते हैं आदि, ठीक है। और देखते हैं समई व बसरी अशिया, तो समई व बसरी मतलब दोनों, तो ऐसे वसाइल जिनको देखकर और सुनकर तलबा कुछ सीख सकें उन्हें समई बसरी अशिया कहते हैं। जैसे टीवी, टीवी आपका हो गया, मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया, उसमें क्या हो गया, जैसे टीवी हो गया, मोबाइल हो गया, आप लोग इसमें क्या कर सकते हो, देख सकते हो और सुन भी सकते हो। उसके बाद देख लेते हैं देखिए क्वेश्चन है मुआइन ज़रिए कौन कौन यानी मुआइन ज़राइन कौन कौन से हैं? तो यानी क्या हो गया, ज़राइन में सामग्री हो गया और मुआइन में सहायक, तो यानी सहायक सामग्री की यहाँ पे बात हो रही है। तो जवाब है मुआइन ज़राइन हैं, जैसे चार्ट हो गया, तस्वीर हो गई, नक्शा हो गया, तख्त सियाह। तख्त सियाह मतलब क्या होता है? ब्लैक बोर्ड, श्यामपट। क्या हो गया तख्त सियाह? तो श्यामपट। और चार्ट, डस्टर, इमदादी अशिया वगैरह। अब सवाल है गज़ल और नज़्म में फ़र्क बयान करें। तो गज़ल और नज़्म दोनों देख लेते हैं। तो गज़ल के यानी लग़वी मानी औरतों से बातचीत करने और इनके हुस्न इश्क का जिक्र करने के हैं। अब देख लेते हैं गज़ल यानी नज़, अब हमने गज़ल देखी, अब देखेंगे नज़्म। नज़्म के लग़वी मानी मोती पिरोने से हैं, लेकिन असलाह में कलाम मौजूदा को कहते हैं। कलाम यानी देख लेते हैं क्या होता है, कलाम मौजूदा को कहते हैं। और देख लेते हैं नेक्स्ट, गज़ल का पहला शेर मुताला कहलाता है और नज़्म शेर शऊर से बना है। ये दोनों अरबी ज़बान के अल्फाज हैं। तो देखिए नज़्म किससे बना है? तो नज़्म शऊर यानी शेर शऊर से बना है। आप लोग ये चीज़ याद रखिएगा। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू को लश्करी ज़बान क्यों कहते हैं? तो जवाब है उर्दू ज़बान तुर्की ज़बान किसका है? तो तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है लश्कर। जिस तरह फ़ौज में हर तरह के लोग होते हैं, उसी तरह उर्दू में बहुत सारी ज़बान के अल्फाज हैं। उर्दू ने तमाम ज़बानों से असर कबूल किया है और उनके अल्फाज को इस खुशलूबी से अपनाया कि वो सिर्फ उर्दू के होकर रह गए। ठीक है ना। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तशबिया यानी कंपेयर, किसी से कंपेयर करना क्या कहलाता है? तशबिया। तो किसी शख्स या किसी चीज़ को किसी ख़ास वस्फ में किसी दूसरे शख्स या चीज़ से मानू बयान यानी बनाया जाए, इस्लाह में किसी के मनस यानी मन मनद हो तो तशबीह कहते हैं। देखिए तशबीह क्या हो गया, वही चीज़ हो गई। अगर हम किसी चीज़ से कंपेयर करें, किसी चीज़ से किसी शख्स से कंपेयर करें तो क्या कहलाता है? तो तशबीह कहलाता है। आप लोग याद रखिएगा।
मसलन देख लेते हैं, नाज़ों की इसके लब की क्या कहें, पंखुड़ी आग गुलाब की सी है। तो इसमें क्या है, इस शेर में यानी देखिए इस शेर में क्या है, तो इस शेर में गुलाब की यानी गुलाब की पंखुड़ी से तशबीह और दोनों की खूब यानी खुसूसियत नाज़ों की है, ठीक है ना। तो इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं, देखिए है क्या है, तलमीह। तलमीह मतलब किस्सा होता है, क्या होता है, तो किस्सा होता है। देख लेते हैं, जब शायर अपने कलाम में किसी अपनी आगते फ़रूक या हदीस नबवी या मसला अलमी या किसी किस्से की तरफ इशारा करे जिसके बग़ैर मालूम होते हैं कलाम का मतलब पूरी तरह से समझ में न आए। मसलन खिज़्र क्या जाने मुर्ग की लिज्जत। देख देखिए क्या है ये, खिज़्र क्या जाने मुर्ग की लिज्जत, इस मुर्ग से वो आ, आश यानी आशनाई नहीं। तो देखिए इसमें क्या है, यहाँ देखिए खिज़्र इल्म इस्लाम का जिक्र यानी देखिए अलैहिस्सलाम का जिक्र किया गया है। इन्होंने आप यानी हयात पी रखी है, इन्होंने क्या तो हयात पी रखी है, तो इनको क्या है, इनको क्या इल्म नहीं है, तो इनको मौत का इल्म नहीं है, क्योंकि इन्होंने तो आब हयात पी रखी है। तो आप लोग इस तरह से मसलन भी लिख सकते हैं, यानी एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं। अब देख लेते हैं कहानी नवीशी। तो कहानी के तीन अहम हिस्से हैं, एक कहानी कहने वाला यानी हादसात, और देखिए बयान करने वाला, दूसरा कौन हो जाता है, एक कहानी सुनने वाला होता है, दूसरा बयान किए जाने यानी जिनका ताल्लुक किसी किरदार की ज़िंदगी से होता है। अच्छी कहानी ज़ैल यानी हुसूसियात हो हो जाती है, यानी होनी चाहिए, ठीक है ना। अब देख लेते हैं इसमें देखिए मुनासिब वाक्या यानी किस्सा की मरबूत बयान, और देखिए मुनासिब किरदारों की तादीद की गई, और देखिए ड्रामाई मुका मुकाबले और मुअस्सिर अंदाज़ बयान।
आप लोग इतना लिख देंगे काफ़ी होगा। अब है मजमून नवेशी और खतूत नवेशी। तो मजमून नवेशी ऐसे को कहते हैं और खतूत नवेशी ख़त लिखने को कहते हैं। तो ख़त, खतूत नवेशी कितने तरह के होते हैं? तो निजी भी ख़त लिखे जाते हैं और कारोबारी ख़त भी लिखे जाते हैं। और मजमून नवेशी मतलब ऐसे आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, जैसे गाय पे ऐसे हो गया या किसी त्यौहार यानी फेस्टिवल पे ऐसे हो गया। तो इसमें क्या होता है, इसमें हम लोग अपने इस इसमें हम लोग इसमें बंधन नहीं होता है कोई। इसमें क्या होता है कि अपने लफ्ज़ों में आप कितना भी लिख सकते हैं, आप बंधन मुक्त होते हैं। तो फ्रेंड्स आज यहीं तक। नेक्स्ट वीडियो में हम और भी जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो हम लेकर आएंगे, जो आपके एग्ज़ाम के लिए आपको हेल्प कराएंगे। तो फ्रेंड्स आज यहीं तक। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दें। और फ्रेंड्स एक बात और कहना चाहेंगे, ये जो नोट्स हैं आप लोग बहुत अच्छे से तैयार कर लें। जैसे कि आप लोगों का हो गया फ़नी महारत हो गया, आप लोगों का लेसन प्लान हो गया, आप लोगों की उर्दू ज़बान जो हमने अभी आपको बताया लश्करी ज़बान है और तुर्की, तुर्की भाषा का लफ्ज़ है। इस तरीके से आप ये चीज़ें बहुत ही अच्छे से याद रखिएगा, क्योंकि ये आप लोगों के लिए मैं बार बार कह रही हूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है ना फ्रेंड्स। आज यहीं तक, थैंक यू।